हेलो गाइस, आप सभी का हमारे इस YouTube channel secret information facts में बहुत ही स्वागत है। मैं अशोक आपके लिए लेकर आया हूँ आज भारतीय एप्लीकेशन से जुड़ी हुई जानकारी, जिसमें कि आज आपको देखने को मिलेगा investment account, investment direct investment का ऑप्शन, जिसमें कि अभी भारत पे आपको दे रहा है डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ऑप्शन, जिसमें कि आप आपके अमाउंट को इन्वेस्ट कर सकते हैं और उस पर आप 12% तक का सालाना अर्निंग अर्न कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखला देता हूँ। यहाँ पे बैंकिंग का ऑप्शन दिख ही रहा होगा, home, payment, banking, loan, more. Banking पर क्लिक करना है, जहाँ पर आपको दिख ही रहा है भारत पे अकाउंट, कार्ड और इन्वेस्टमेंट। अभी भारत पे अकाउंट का बैलेंस मौजूद है एक सौ तिरपन रुपये छाछठ पैसे और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है investment window is now open, Len Den club is now accepting new direct investments, click on invest more to add fund to earn up to 12%। इसका मतलब यह है कि आप अभी डायरेक्ट ऐड मनी कर सकते हैं और उस अमाउंट पर 12% तक का सालाना अर्निंग अर्न कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखला देता हूँ, मैंने जो अर्निंग जो अभी मेरे पास अमाउंट जो अर्निंग मिल रही है 5 पैसे की अर्निंग मिल रही है, क्योंकि मेरे पास एक सौ तिरपन रुपये का बैलेंस है। भारत पे अकाउंट इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने इन्वेस्ट किया हुआ है, जिस पर 5 पैसे का मैं अर्निंग अर्न कर पा रहा हूँ। तो चलिए मैं आपको अर्निंग के लिए स्टेप्स बता देता हूँ, कैसे आपको अर्निंग के लिए अमाउंट को ऐड करना है एप्लीकेशन में, वो स्टेप्स मैं आपको दिखला देता हूँ। एप्लीकेशन ओपन कर लिया है, चलिए मैं आपको स्टेप्स दिखला देता हूँ, जिसके लिए यहाँ पे इन्वेस्ट मोर का ऑप्शन दिख रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया, इन्वेस्ट मोर पे क्लिक करेंगे और इन्वेस्ट मोर पे क्लिक करने पर मैं ऐड मनी के लिए अभी यहाँ पे टू फिफ्टी रुपीज़ को अमाउंट को ऐड करने की कोशिश करता हूँ। टू फिफ्टी रुपीज़ अमाउंट ऐड करने के लिए मैंने एंटर किया है। देन पे का ऑप्शन दिख रहा है, जहाँ पर अमाउंट भी दिख रहा है स्क्रीन पे। यूपीआई ऑल बैंकिंग ऐप्स दिख रहे हैं, Google Pay, UPI, net banking and debit card, blah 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 option दिख रहे हैं। सबसे नीचे पे का ऑप्शन दिख रहा है, पे टू फिफ्टी रुपीज़ ब्लू कलर के आइकन, इस पर क्लिक करना है। देन क्लिक करने पर पेमेंट मेथड सेलेक्ट करना है, तो मैं पेटीएम का ऑप्शन सेलेक्ट करूंगा। पेटीएम सेलेक्ट करने के बाद अमाउंट को पे करने के लिए मैं यूपीआई को सिलेक्ट करने पर अमाउंट के लिए पिन को एंटर करूंगा, जो कि मैंने अभी यहाँ पे पिन एंटर कर दिया है। बट जो एक्चुअल प्रॉब्लम है, पेमेंट जो है फेल्ड हो रहा है, डिक्लाइन हो रहा है। भारत पे का जो एप्लीकेशन जो पेमेंट सर्वर है वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है। जैसे कि मेरे पास कमेंट्स आए हैं कि सर हम ऐड मनी नहीं कर पा रहे हैं, इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, भारत पे इन्वेस्टमेंट के साथ प्रॉब्लम आ रही है ऐड मनी के लिए, तो कैसे अमाउंट को ऐड किया जाए, उसके लिए ही मैं आज ये आपके लिए ट्रिक लेकर आया हूँ, जिसमें कि आप ऐड मनी ईज़िली आप अमाउंट को इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो अभी ये प्रॉब्लम आ रही है, इस प्रॉब्लम से बेस्ट रेजोल्यूशन आपको मिलने वाला है। तो चलिए अभी हम इसे कैंसिल करते हैं क्योंकि मेरे बैंक खाते से कोई भी अमाउंट डिडक्शन नहीं हुआ है। तो इस टाइमर को हम यहाँ पे कैंसिल कर देते हैं जो कि बहुत ही स्लो वर्क कर रहा है। तो कैंसिल पे क्लिक किया, एग्जिट कर दिया है हमने और दोबारा से हम सेम पेज को ओपन करते हैं और दिखलाते हैं आपको कि आप अमाउंट को कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए बैक करते हैं और यहाँ पे पेमेंट्स के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। पेमेंट पे क्लिक करने पर अभी हमें आपको चार ऑप्शन शो हो रहे हैं। सबसे ऊपर all, QR, swipe, payment link, जो अभी भारत पे में ऑप्शन दिए गए कि आप जो अमाउंट रिसीव कर सकते हैं क्यूआर कलेक्शन के द्वारा रिसीव कर सकते हैं, क्यूआर कोड के द्वारा, स्वाइप मशीन के द्वारा और एसएमएस लिंक के द्वारा। सो बेस्ट ऑप्शन रहेगा हमारे पास, हम एसएमएस लिंक के द्वारा अमाउंट को टू थाउजेंड रुपीज़ करके भी ऐड कर सकते हैं। एसएमएस लिंक का जो ऑप्शन है भारत पे पे दो हज़ार रुपये तक का पेमेंट आप रिसीव कर सकते हैं इसलिए। तो यहाँ पे हम रैंडम कोई भी मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एंटर करके दिखला देता हूँ। मोबाइल नंबर एंटर करने पर मैं आपको यहाँ पे लिंक एंड डिटेल्स क्रिएट करके दिखला देता हूँ। तो हंड्रेड रुपीज़ अमाउंट हम ऐड करने के लिए यहाँ पर ऐड करने के लिए जनरेट पिन पे क्लिक करेंगे। जनरेट पिन पर क्लिक, जनरेट लिंक पे क्लिक करने पर अभी अमाउंट डिटेल्स ऐसे कुछ आपको शो हो जाएंगे। अमाउंट शो हो रहा है, मोबाइल नंबर एंड डिटेल्स हो रही है। तो यहाँ पे हम पेटीएम ऐप खोल लेते हैं या इसे हम लिंक करके या किसी भी शेयर कर देते हैं, जिसके लिए हम पेटीएम ऐप खोला है। हमने पेटीएम एप्लीकेशन व्हाट्सअप ओपन कर लिया है। व्हाट्सअप ओपन करने पर अभी हम किसी पर भी यहाँ पर एक एसएमएस सेंड करने का ऑप्शन देखते हैं और एसएमएस को सेंड कर देते हैं। एसएमएस सेंड करने के लिए अभी हमने यहाँ पे एसएमएस को सेंड कर दिया, जैसे कि आपको देख ही रहा होगा। सेम एसएमएस के लिंक पर क्लिक करना होगा जिस भी कस्टमर को आप लिंक सेंड करते हैं। तो अभी मैं ऐड मनी खुद से कर रहा हूँ, तो मैंने ऐड मनी के लिए एसएमएस लिंक पे क्लिक किया है। जो लिंक मिला था, लिंक पे क्लिक करने पर कुछ ऐसा आपको पेज शो होने वाले हैं। नेम शो हो रहा है कि आप किसे अमाउंट पे कर रहे हैं, अमाउंट शो हो रहा है, पेमेंट मेथड्स हो रहे हैं, जहाँ पे आपको यूपीआई का ऑप्शन हाईलाइटेड शो हो रहा है। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन डिसेबल है, जिससे कि आप अमाउंट को ऐड मनी नहीं कर पाएंगे। तो हमें ऐड मनी करना भी नहीं है, हम यूपीआई के द्वारा ही सेलेक्ट करेंगे। तो यूपीआई पे हम पे नाउ पे क्लिक करेंगे भी। पे नाउ पे क्लिक करने पर अभी हमारे पास पेमेंट मेथड्स शो हो रहे हैं कि आप किससे पे करना चाहते हैं। तो मैं अगेन पेटीएम के ऑप्शन को सेलेक्ट करूंगा और पेटीएम से ही ऐड मनी करूंगा। तो पेटीएम पे मैंने क्लिक किया है और अभी जस्ट मैं यहाँ पे पेटीएम के लिए पेटीएम का यूपीआई अपना पिन एंटर कर देता हूँ और अमाउंट को ऐड करने के लिए।
मैं रिक्वेस्ट करता हूँ। तो अभी मैंने ऐड करने के लिए क्या है, यहाँ पे शो हो रहा है कि received by hundred rupees from Ashok Singh. तो यहाँ पे नेम शो हो रहा है कि जो कि पेमेंट जो है पेड हो चुका है। तो हम बैक करते हैं पेज और भारत पे एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। एप्लीकेशन ओपन करते हैं, चेक करते हैं कि हंड्रेड रुपीज़ का अमाउंट रिसीव हुआ है या नहीं। तो ऑल पे क्लिक करेंगे। ऑल पे यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा टुडे कलेक्शन, आज की डेट का जो पेमेंट है हंड्रेड रुपीज़ कलेक्शन आपको शो हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। Sms link के द्वारा मैंने जो है हंड्रेड रुपीज़ का अमाउंट जो है ऐड कर लिया है, जैसे कि आपको स्क्रीन पे अभी यहाँ पे शो हो रहा है। बट जो हंड्रेड रुपीज़ का अमाउंट जो है ऐड हो चुका है, तो अभी इस अमाउंट को हम अर्निंग अर्न करने के लिए अभी हम यहाँ पे जाएंगे और चेक करेंगे, इस पेज को रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा कि अभी दो सौ तिरपन रुपये छाछठ पैसे का अमाउंट शो हो रहा है। और यहाँ पे लिखा है today collection will be invested overnight after fifteen days in case of swipe. अगर स्वाइप मशीन का बैलेंस है तो पंद्रह दिन के बाद इन्वेस्ट होगा, या अदरवाइज नॉर्मल बैलेंस है, क्यूआर बैलेंस या Sms link के द्वारा बैलेंस, तो वो आफ्टर टू नाइट रात के बारह बजे के बाद ऑटोमेटिकली इन्वेस्ट हो जाएगा, क्योंकि ऑटो इन्वेस्ट का भी ऑप्शन जो है ऑटोमेटिकली प्रोवाइड किया गया है। तो अमाउंट जो है ऑटो इन्वेस्ट हो जाएगा। इन्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके भी मैं दिखला देता हूँ आपको। इन्वेस्ट के ऑप्शन पे यहाँ पे आपको जैसे कि पेज दिख, दिख ही रहा होगा। अभी ये मैं इसे रिफ़्रेश कर लेता हूँ। रिफ़्रेश करने के बाद जो अमाउंट है यहाँ पे मैंने चेक करा है, आपको इन्वेस्ट पे क्लिक करा हूँ। इन्वेस्ट पे ओनली एक सौ तिरपन रुपये का ही अमाउंट है। जब भी मैं रिफ़्रेश कर रहा हूँ तो ये डायरेक्ट भारत पे अकाउंट पे आ जा रहा है। जब मैं इन्वेस्ट पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे ओनली एक सौ तिरपन रुपये छाछठ पैसे का अमाउंट शो हो रहा है। वो इसलिए शो हो रहा है क्योंकि जो अमाउंट है वो भी इन्वेस्ट नहीं हुआ है इन्वेस्टमेंट में, जिसके लिए आपको दिख रहा है। और यहाँ पे आपको यहाँ पे शो भी हो रहा है कि इन्वेस्टमेंट पेंडिंग, इसका मतलब है कि अभी वो पेंडिंग में है। टुडे कलेक्शन अमाउंट है जो कि fund will be invested tonight, आज रात के बारह बजे के बाद इन्वेस्ट होगा। लेन देन क्लब यूजुअली टेक करता है, takes up to three working days to generate interest on the investment. इसका मतलब ये बता रहा है कि आप जो लेन देन क्लब के साथ अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे तो वो यूजुअली जो टाइम पीरियड लेता है थ्री वर्किंग डेज का, जिसमें कि बैंकिंग हॉलीडे काउंट नहीं होंगे, उतना समय लेगा अमाउंट पर अर्निंग प्रोवाइड करने के लिए इन्वेस्टमेंट के लिए। लेकिन रात बारह बजे के बाद ऑटोमेटिकली अमाउंट इन्वेस्ट हो जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पर देखने को मिल ही रहा है। और यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन दी गई है, जिससे कि आप देख ही सकते हैं कि आपका जो अमाउंट है वो सेफ है या नहीं है, या आपकी जो भी क्वेरी है वो भी आपको देखने के लिए मिल जाती है एप्लीकेशन में। जैसे कि मैं दिखला देता हूँ, फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको दिखला देते हैं कि क्या आपको ऑप्शंस जो है देखने के लिए मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं कि आप जो अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे वो नॉन फाइनेंशियल जी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होती है, जो कि आपको दिख रहा है आरबीआई के गाइडलाइन के द्वारा ही यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाया जा रहा है, जो कि आपको एफ में दिख जाता है। तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि ऑप्शन ये दिए गए कि what is auto investment. Auto investment का ऑप्शन अगर आपने सिलेक्ट किया है, जैसे कि ऑटो इन्वेस्टमेंट का भी ऑप्शन सिलेक्टेड था, जो कि ऑटो इन्वेस्टेड रात के 12 बजे के बाद अमाउंट ऑटो इन्वेस्टेड हो जाएगा, ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। मेन जो मेरे पास कमेंट्स आए हुए हैं वो मैं आपको दिखला देता हूँ कि क्या प्रॉब्लम, कभी भी प्रॉब्लम आती है तो इसके लिए आप कभी भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए। फर्स्ट सपोर्ट दिया गया है भारत पे का, जो कि invest at the rate Bharat pay dot com investment का, जो कि भारत पे का इन्वेस्ट का मेल आईडी दिया है जिस पर आप मेल कर सकते हैं। और इसके अलावा मोबाइल नंबर भी दिया गया है triple eight two triple five triple four, जिस पर आप कॉल करके कंप्लेन भी रजिस्टर कर सकते हैं। You can also contact to N B F C. N B F C का मतलब है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉरपोरेशन, जो कि ट्रांजैक्शंस जो आप पेमेंट करेंगे, ओके, तो ये बैंकिंग ट्रांजैक्शंस नहीं होती है, बट जो आप लेन देन क्लब और यहाँ पे आपको लिक्विड लोन्स का ऑप्शन दिया गया है। लेन देन क्लब का, लेन देन क्लब का मेल आईडी है C S at the rate Len Den club dot com. और मोर डिटेल्स के लिए आप सेम वेबसाइट्स दी गई है आपको एप्लीकेशन में सेम पेज पे शो हो जाएगी, वहाँ से आप क्लिक कर सकते हैं। लिक्विड लोन का ऑप्शन दिया गया है, लिक्विड लोन के लिए info at the rate liquid loans dot com. यहाँ पे आप इन्वेस्ट के लिए जो भी अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे, कोई भी प्रॉब्लम है ग्रीवेंस से रिलेटेड है, कोई भी कंप्लेन से रिलेटेड है, तो आप यहाँ पर कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। Are there any withdrawal charge, कोई भी विड्रॉल चार्ज नहीं होने वाला है। जैसे कि मेरे पास कमेंट्स आए हैं उसके लिए भी आपको यहाँ पे खुद देखने के लिए मिल जाता है। टर्म एंड कंडीशन में लिखा गया है कोई भी विड्रॉ के लिए चार्जेस नहीं होने वाले हैं, जैसे कि आपको दिख ही जाता है। एंड इसके लिए मैं यहाँ पे और एक आपको दिखला देता हूँ, मेन जो प्रॉब्लम लोगों को हो रही है उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप जो बात कर रहे हैं कि आपका जो अमाउंट आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसके लिए कोई गारंटी होगी या नहीं, रिस्क है या नहीं, तो इसके लिए आप पे डायरेक्ट भारत पे नहीं लिखा हुआ है। Does Bharat Pay guarantee any return और investment, Bharat Pay does not guarantee any return. Bharat Pay इसके लिए कोई भी रिटर्न के लिए गारंटी नहीं देता है। ऑन the investments पे made in the investment products, the return display on investments products is only an indicative returns and are not guaranteed by Bharat Pay. तो भारत पे कहता है कि जो भी आपको रिटर्न मिलेगा वो नॉर्मली रिटर्न मिलेगा, उस पर भारत पे का कोई भी गारंटी नहीं है। आप जो भी अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे इन्वेस्टमेंट के तौर पे वो आप आपकी रिस्क पर करेंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है any investment products is at, यहाँ पे मैं आपको हाईलाइट करके दिखला देता हूँ जैसे कि स्क्रीन पे, सॉरी ये हाईलाइट नहीं हो रहा है बट मैं आपको बता देता हूँ, product is at your own risk and Bharat Pay does not assume और incur any responsibility liability for any loss on investment और एनी प्रोडक्ट। तो भारत पे यहाँ पे प्रॉपर कह रहा है कि मैं उसके लिए कोई भी रिस्क के लिए कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता हूँ, लाइबिलिटी नहीं लेता हूँ एनी कोई भी लॉस के लिए। तो यहाँ पे प्रॉपर दिया गया है, आप आपका अमाउंट जो है आपके रिस्क पर ही इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इन्वेस्ट कीजिए, अगर नहीं चाहते तो इन्वेस्ट मत कीजिए, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे आपको प्रॉपरली दिया गया है। और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन भी दिया गया है जहाँ पे आपको दिख जाता है कि is my P to P, जो कि P to P investment risk free. Like most investment products जो होते हैं P to P invest products होते हैं जो कि नॉट रिस्क फ्री नहीं होते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है। दी रिस्क आर मिनिमाइज, जो कि रिस्क बहुत ही मिनिमाइज है, स्ट्रेंथ इन बोरो वेरिफिकेशंस के साथ है, जो कि आप, आप जो अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे वो कोई अदर पर्सन उस इन्वेस्ट को यूज़ करेगा, बोरो करेगा, जो कि नॉन फाइनेंशियल बैंकिंग जो ट्रांजैक्शंस होती हैं, जो कंपनीज होती हैं, जो वर्क करती हैं, वो सेम इसी पार्ट पर वर्क करती है जिस पर ही आप अर्निंग अर्न कर पाते हैं, जैसे कि आपको दिख ही रहा होगा। तो चलिए अभी आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो गाइस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और मुझे बताएं अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो बताएं, मैं उससे संबंधित ही और भी आपके लिए वीडियो लेकर आता रहूँगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही।